जय हिंद प्यारे साथियों, कैसे हो आप सब? बिल्कुल मस्त होंगे। रोजगार विद अजय यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मध्य प्रदेश में पीजीटी टीचर या 1st Grade Teacher की वैकेंसी निकल चुकी है और इसके बारे में मैं आपको बिल्कुल फुल डिटेल से सारी सारी जानकारी दूँगा कि फॉर्म कब से भरे जाएँगे, एग्जाम कब होगा, एग्जाम का पैटर्न क्या रहेगा, एग्जाम का सिलेबस किस तरीके से क्या रहने वाला है, इसके अलावा कौन-कौन कैंडिडेट यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। आपके जितने भी डाउट हैं सारे के सारे यहाँ पर मैं क्लियर करने वाला हूँ। आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ एक बार चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे कि पूरे पूरे भारत में यदि कहीं भी कोई भी गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड रिक्रूटमेंट निकले तो मैं उससे आपको सबसे पहले अपडेट कर सकूँ। तो अब हम चलते हैं अपने वीडियो की ओर, जहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं फॉर्म से रिलेटेड इंपॉर्टेंट डेट। तो इम्पोर्टेंट डेट का सबसे पहला सीन यही है कि आपके जो फॉर्म है 12 जनवरी से भरे जाने शुरू होंगे और 27 जनवरी तक आप फॉर्म भर सकते हो। मात्र 16 दिन का आपको टाइम दिया जाएगा फॉर्म भरने के लिए, ठीक है। तो आपके फॉर्म कब से भरे जाएँगे? 12 जनवरी से लेकर 27 जनवरी तक, 16 दिन का आपके पास टाइम है फॉर्म भरने के लिए। यदि आप अपने फॉर्म में किसी तरीके का कोई मॉडिफिकेशन करवाना चाहते हो, संशोधन, फॉर्म भरते समय कोई मिस्टेक हो गई, तो 12 जनवरी से लेकर 1 फरवरी तक आप अपने फॉर्म में किसी तरीके की कोई भी यदि, अ, गलती हो जाती है उसको आप बाद में ठीक करवाना चाहते हो तो आपके पास टोटल 21 दिन का टाइम है 12 जनवरी से लेकर 1 फरवरी तक, जिसमें आप अपने फॉर्म में संशोधन करवा सकते हो। अब उसके बाद में हम बात करते हैं यहाँ पर एग्जाम के बारे में कि आपका एग्जाम कब होने वाला है। तो देखो प्यारे साथियों, एग्जाम की डेट यहाँ पर अनाउंस कर दी गई है। जिस दिन नोटिफिकेशन जारी किया गया उसी के साथ साथ यहाँ पर एग्जाम की डेट बता दी गई। 1 मार्च 2023 से आपके एग्जाम शुरू हो जाएँगे। तो आपके एग्जाम कब से शुरू होने वाले हैं? 1 मार्च से आपके एग्जाम शुरू होने वाले हैं। आपका एग्जाम दो पारियों में होगा, पहली पारी और दूसरी पारी। आपकी जो पहली पारी है, ठीक है, 1 मार्च से आपके एग्जाम है। पहली पारी 2.5 घंटे की होगी, सेकंड पारी 2.5 घंटे की होगी, 9 बजे से 11:30 बजे तक, दोपहर को 2 बजे से 4:30 बजे तक। यहाँ पर मैक्सिमम डेढ़ सौ डेढ़ सौ नंबर के आपके पेपर होने वाले हैं। प्रथम पारी का भी मैक्सिमम डेढ़ सौ नंबर का, सेकंड पारी का पेपर भी आपका मैक्सिमम डेढ़ सौ नंबर का होने वाला है। अब ये डेढ़ सौ नंबर किस तरीके से होंगे इसके ऊपर हम आगे डिस्कस करेंगे। अब हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं फॉर्म फीस के ऊपर। फॉर्म फीस का क्या सीन है? यदि आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपकी फॉर्म फीस यहाँ पर छह सौ रुपये लगेगी। आप E W S, O B C, S C, S T category से बिलोंग करते हैं तो आपकी यहाँ पर फॉर्म फीस मेरे प्यारे साथियों ओनली तीन सौ रुपये लगेगी, ठीक है। ये इसकी फॉर्म फीस के बारे में सारी सारी जो भी जानकारी थी वो सब कुछ था यहाँ पर। ये कुछ इसके एग्जाम सेंटर है, जैसे बालाघाट है, जबलपुर है, रीवा है, बैतूल है, कटनी है, सागर है, भोपाल है, खंडवा है, सतना है, छिंदवाड़ा है, मंदसौर है, सीधी है, उज्जैन है, नीमच है, ग्वालियर है, रतलाम है, इंदौर है। ये टोटल 17 एग्जाम सेंटर है जहाँ पर आपका एग्जाम होने वाला है।
अब उसके बाद में हम बात करते हैं यहाँ पर मेरे प्यारे साथियों, अब उसके बाद में यहाँ पर हम बात करते हैं एलिजिबिलिटी के बारे में कि यहाँ पर कौन-कौन कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई कर सकता है। देखो प्यारे साथियों, यहाँ पर जो एलिजिबिलिटी है उसमें दो कंडीशन मांगी गई है। पहली कंडीशन है आपके पास मास्टर डिग्री होनी चाहिए, ठीक है, और मास्टर डिग्री में आपके मिनिमम पचास सेकंड डिवीजन होने चाहिए आप मास्टर डिग्री में, मतलब आपके मास्टर डिग्री में मिनिमम सेकंड डिवीजन के मार्क्स होने चाहिए। साथ ही साथ आपके पास बीएड या इसके समान कोई दूसरी डिग्री होनी चाहिए। यहाँ पर अपेयरिंग वाले कैंडिडेट फॉर्म नहीं भर सकते, ये बात आप स्पेशली तरीके से ध्यान में रखना। जिन कैंडिडेटों की मास्टर डिग्री में 50% से कम मार्क्स हैं वो भी यहाँ पर फॉर्म नहीं भर सकते। यहाँ पर ये सीन था। इसके अलावा जो इसकी शैक्षणिक पात्रता परीक्षा है उसमें यदि आप जनरल से बिलोंग करते हैं तो आपके मिनिमम 60% मार्क्स आने चाहिए। और इसके अलावा यदि आप E W S, S C, S T और ओ बी सी से बिलोंग करते हैं तो पात्रता परीक्षा जो एलिजिबिलिटी टेस्ट है उसमें मिनिमम आपके 50% मार्क्स आने चाहिए। ये इसका ही जो एलिजिबिलिटी टेस्ट था उसके मिनिमम मार्क्स का क्राइटेरिया था। उसके बाद में हम बात करते हैं ये कैटेगरी वाइज है, किस कैटेगरी को कितना मार्क्स लेके आना है, जैसे विकलांग वगैरह इनको। अब यहाँ पर हम बात करते हैं सब्जेक्टों के बारे में कि कौन-कौन से सब्जेक्ट से वैकेंसी है। टोटल 16 सब्जेक्ट है जिनसे यहाँ पर वैकेंसियाँ निकली हैं। हिंदी है, अंग्रेजी है, संस्कृत है, उर्दू है, गणित है, भौतिक विज्ञान, फिजिक्स है, जीव विज्ञान, बायोलॉजी है, केमिस्ट्री है, होम साइंस है, कॉमर्स है, हिस्ट्री है, पॉलिटिकल साइंस है, ज्योग्राफी है, इकोनॉमिक्स है, एग्रीकल्चर है और सोशियोलॉजी है। तो कुछ तरीके से कुल मिलाकर टोटल यहाँ पर 16 सब्जेक्ट्स हैं जिनसे यहाँ पर ये वैकेंसियाँ निकली हुई हैं। अब इसमें आपके दो पेपर होंगे, ठीक है, पेपर दो होंगे। टोटल कुल मिलाकर आपके पास 150 क्वेश्चन आएंगे। 150 क्वेश्चनों को टोटल दो भागों में डिवाइड किया गया, एक भाग ए और एक भाग ब। जो भाग ए होगा उसमें टोटल 30 क्वेश्चन आएंगे। इन 30 क्वेश्चनों में से 8 क्वेश्चन हिंदी के, 5 क्वेश्चन इंग्लिश के, सामान्य ज्ञान, समसामयिक घटना, तार्किक और आंकिक योग्यता के 7 क्वेश्चन और पैडागोजी के 10 क्वेश्चन। इस तरीके से टोटल 30 क्वेश्चन 30 नंबर के होंगे। इसके अलावा 120 क्वेश्चन होंगे आपके सब्जेक्ट के 120 नंबर के, तो टोटल 150 क्वेश्चन हो गए 150 नंबर के। यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग 1/4 है, ध्यान रखना। 4 क्वेश्चन गलत होने पर एक सही क्वेश्चन काट लिया जाएगा। ये यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग का सीन है। तो इस तरीके से ये सारा सारा इस नोटिफिकेशन के बारे में इंपॉर्टेंट जानकारी थी। अदर स्टेट वाले कैंडिडेट यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन वो केवल यहाँ पर जनरल कैटेगरी में काउंट होंगे, उनको यहाँ पर किसी तरीके का रिजर्वेशन नहीं मिलेगा। बाकी किस सब्जेक्ट से कितनी सीट आई हैं इसके बारे में मैं जल्द ही वीडियो लेके आने वाला हूं, जिसमें मैं बताऊंगा कि कौन से सब्जेक्ट से कितनी वैकेंसियां आने की संभावना है। अभी तक कोई किसी तरीके का ऐसा, अ, कंफर्मेशन नहीं दिया गया कि कौन से सब्जेक्ट से कितनी वैकेंसियां आ रही हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को देखने के लिए। Thanks bye मेरे प्यारे साथियों। फिर मिलते हैं हम इसी वैकेंसी के संबंधित दूसरे लेटेस्ट ज़बरदस्त वीडियो के साथ, जिसमें हम बात करेंगे नंबर ऑफ टोटल वैकेंसियाँ, सब्जेक्ट वाइज और सैलरी के बारे में कि आपको कितनी सैलरी मिलेगी। ठीक है, तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ मेरे प्यारे साथियों। वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। बहुत बहुत धन्यवाद आपको देखने के लिए। Thanks bye मेरे प्यारे लाडलो।